पहला क्वेश्चन है, दक्षिणी अमेरिका की सबसे बड़ी नदी कौन सा है? तो दक्षिणी अमेरिका की सबसे बड़ी नदी अमेजन नदी है। यह बीपीएससी का क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, महाबली गंगा किस देश की सबसे बड़ी नदी है? यह भी बीपीएससी का पूछा हुआ क्वेश्चन है, बीपीएससी का। तो महाबली गंगा श्रीलंका की सबसे बड़ी नदी है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस देश में से यूफ्रेटस और टिग्रिस नदियां बहती है? तो इराक से यूफ्रेटस और टिग्रिस नदियां बहती है। यह भी आरआरबी का पूछा हुआ क्वेश्चन है, रेलवे का। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित नदियों में से कौन सी सबसे लंबी नदी है? यह आईएएस में पूछा गया क्वेश्चन है। तो सबसे लंबी नदी अमेजन है। तो अमेजन के बारे में जान लेते हैं। अमेजन नदी आयतन के हिसाब से यह विश्व की सबसे बड़ी और लंबी नदी है। यह क्वेश्चन बहुत सारे एग्जाम में पूछा जा चुका है, इसलिए यह बहुत बहुत महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वियतनाम में प्रवाहित होने वाली सोंग का नामक नदी को किस नाम से जाना जाता है? यह एसएससी का पूछा गया क्वेश्चन है। तो सोंगका को लाल नदी के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चीन का शोक किस नदी के लिए प्रयोग किया जाता है? यह भी आरआरबी का पूछा गया क्वेश्चन है। तो वह हांगहो नदी, हांगहो नदी जिसे पीला नदी भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूरोप महाद्वीप की सबसे लंबी नदी कौन सी है? यह भी एसएससी का पूछा गया क्वेश्चन है। तो यूरोप महाद्वीप की सबसे लंबी नदी वोल्गा नदी है। जॉर्डन नदी कहाँ गिरती है? यह एयरफोर्स वाई ग्रुप का पूछा गया क्वेश्चन है। तो जॉर्डन नदी मृत सागर में जाकर के गिरती है। इससे रिलेटेड क्वेश्चन है, हेसमाइट किंगडम ऑफ जॉर्डन का नाम भी इसी नदी के नाम पर पड़ा था। किस नदी का उद्गम भूमध्य रेखा के समीप से होता है? यह भी बीपीएससी का पूछा गया क्वेश्चन है। तो वह है नील नदी। नील नदी का उद्गम भूमध्य रेखा के समीप से होता है। जो भी क्वेश्चन है इसमें सभी सभी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है और बहुत बार पूछा जा चुका है, तो इसीलिए यह बहुत बहुत महत्वपूर्ण है। रिपीट होते रहता है यह सब क्वेश्चन विश्व की नदियों से। नेक्स्ट क्वेश्चन, रूस की सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी है? तो रूस की सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी है वोल्गा नदी। यह भी यूपीपीएससी में पूछा गया क्वेश्चन है। नदी जो समुद्र में मिलने से पूर्व एक विस्तृत मरुस्थल से गुजरती है, वह नदी का नाम क्या है? तो वह नदी का नाम है कोलोरेडो नदी। तो इससे रिलेटेड है, कोलोरेडो नदी संयुक्त राज्य अमेरिका की एक प्रमुख नदी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हांगहो नदी किसमें गिरती है? यह भी एलआईसी का पूछा गया क्वेश्चन है। तो हांगहो नदी पीला सागर में जाकर के गिरती है। इससे रिलेटेड क्वेश्चन है, चीन की सभ्यता का उद्गम स्थल भी हांगहो नदी को माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस नदी को कोयला ढोने वाली नदी कहा जाता है? यह झारखंड पुलिस में पूछा गया क्वेश्चन है। झारखंड में बहुत कोयला है, इसीलिए झारखंड पुलिस में यह क्वेश्चन पूछा गया शायद। तो इसका आंसर है राइन नदी। राइन नदी को कोयला ढोने वाली नदी कहा जाता है। राइन नदी का उद्गम स्थल कॉन्स्टेंस झील है। मर्रे डार्लिंग नदी कहाँ गिरती है? तो मर्रे डार्लिंग नदी ऑस्ट्रेलिया में गिरती है। यह भी MPPSC का पूछा गया क्वेश्चन है। कैस्पियन सागर में कौन सी नदी गिरती है? यह पीपीएससी का पूछा गया क्वेश्चन है। तो वह बोल्गा नदी है जो कि कैस्पियन सागर में गिरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जल के आयतन के आधार पर विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? यह क्वेश्चन हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, तो आप लोग इसका आंसर दे सकते हैं। वह है अमेजन नदी, जो कि विश्व की सबसे बड़ी और लंबी नदी है। ओब नदी किसमें गिरती है? यह भी पीपीएससी का क्वेश्चन पूछा गया क्वेश्चन है, पीपीएससी का। तो ओब नदी आर्कटिक सागर में गिरती है। आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए, फेसबुक पेज को लाइक कर लीजिए, इंस्टाग्राम से जुड़ जाइए और ट्विटर पे फॉलो कर लीजिए, ताकि इन सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हम डेली जीके जीएस, खासकर टेलीग्राम पर, टेलीग्राम पर तो डेली न्यूज़पेपर, बहुत सारे बुक का पीडीएफ हम डालते रहते हैं, बहुत सारे एग्जाम रिलेटेड क्वेश्चन डालते रहते हैं, तो आप फिर टेलीग्राम चैनल से ज़रूर जुड़ जाइए। नेक्स्ट, कौन सी यूरोपीय नदी ब्लैक फॉरेस्ट से निकलकर काला सागर में गिरती है? तो वह है डेन्यूब नदी, जो ब्लैक फॉरेस्ट से निकल के काला सागर में गिरती है। विश्व की अपवाह क्षेत्र की दृष्टि से सबसे बड़ी नदी है। अपवाह क्षेत्र का मतलब यहाँ यह है शांत जल की नदी, ज़्यादा उसमें प्रवाह ना हो, तो वह है अमेजन नदी, जो कि बहुत लंबी नदी है विश्व का और बड़ी नदी भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व की सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी कौन सा है? यह आईटीआई का पूछा गया क्वेश्चन है। तो विश्व की सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी राइन नदी है। विश्व की नदियों का क्वेश्चन बैंक तो हम लोग पढ़ चुके हैं, आप लोग उसे अच्छे से समझ लिए होंगे आशा करते हैं। अब कुछ बातें करते हैं नदी के बारे में ही हम लोग कुछ बात करेंगे। जैसे यूरोप की सबसे लंबी नदी, इसको आप लोग नोट कर सकते हैं, ये आने वाले एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसे आप लोग नोट कर लीजिए कि यूरोप की सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो वह है वोल्गा नदी, नोट कर लीजिए, जिसका की लंबाई है 3530 किलोमीटर। एशिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो वह है यांगते, यांगतीय, जो कि तिरसठ सौ किलोमीटर लंबी है। उत्तरी अमेरिका की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो उत्तरी अमेरिका की सबसे लंबी नदी है मिसौरी मिसिसिपी, जिसका लंबाई है उनसठ सौ इकहत्तर किलोमीटर। दक्षिण अमेरिका की सबसे लंबी नदी है अमेजन नदी। संयुक्त राज्य अमेरिका की सबसे लंबी नदी है मिसौरी मिसिसिपी, जो कि उत्तरी अमेरिका की है, वही संयुक्त राज्य अमेरिका की भी लंबी नदी है। चीन की सबसे लंबी नदी यांगत्से नदी है, जो कि एशिया की सबसे लंबी नदी है। भारतीय महाद्वीप की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो भारतीय महाद्वीप की सबसे लंबी नदी है सिंधु नदी, जो कि इकतीस सौ अस्सी किलोमीटर लंबी है। ऑस्ट्रेलिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो ऑस्ट्रेलिया की सबसे लंबी सबसे लंबी नदी है मुर्रे डार्लिंग, जिसके की लंबाई सैंतीस सौ बीस किलोमीटर है। यूनाइटेड किंगडम की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो वह है सेवर्न, जिसका लंबाई तीन सौ चौवन किलोमीटर है। विश्व की सबसे गहरी नदी कौन सी है? तो गहरी नदी कांगो नदी है, जिसको कि जैरे नदी के नाम से भी जाना जाता है। अब कुछ मज़ेदार बातें करेंगे नदियों के बारे में, इंटरेस्टिंग फैक्ट। जैसे दो बार भूमध्य रेखा को पार करने वाली नदी कौन सी है? तो वह है जैरे नदी, जो कि सबसे गहरी नदी है, जिसको कांगो नदी के नाम से भी जाना जाता है। यह भूमध्य रेखा को दो बार पार करती है। अमेजन नदी पर कोई पुल नहीं है। हांगहो नदी, जिसको पीली नदी भी बोला जाता है, उसको चीन का, चीन के दुख के रूप में जाना जाता है। लिम्पोपो, लिम्पोपो नदी एक ऐसा नदी है जो मकर रेखा को दो बार पार करती है। भूमध्य रेखा को पार करने वाली जैरे नदी है और लिम्पोपो नदी मकर रेखा को पार करती है, तो आप लोग नोट कर लीजिए। डेन्यूब नदी चार देशों की राजधानी से होकर गुजरती है। यह भी मज़ेदार बात है नदियों के लिए, नदी से रिलेटेड प्रश्न के लिए कि डेन्यूब नदी चार देश की राजधानी से गुजरता है। वह देश की राजधानी है बुडापेस्ट की राजधानी हंगरी और बेलग्रेड की राजधानी सर्बिया से, वियना की राजधानी ऑस्ट्रिया से और ब्रास्तिलावा की राजधानी स्लोवाकिया से डेन्यूब नदी गुजरती है। इन चार देशों की राजधानी से गुजरती है। एक बार फिर रिपीट कर देते हैं, आप लोग नोट कर लीजिए। बुडापेस्ट की राजधानी हंगरी, बेलग्रेड की राजधानी सर्बिया, वियना की राजधानी ऑस्ट्रिया और ब्रास्तिलावा की राजधानी स्लोवाकिया से यह गुजरती है। इसके अलावा भी डेन्यूब नदी दस देशों को टच करते हुए जाती है, छूते हुए जाती है। वह देश है, वह दस देश का नाम हम बोल रहे हैं, वह है Germany, Austria, Slovakia, Hungary, Croatia, Serbia, Bulgaria, Romania, Ukraine, Moldavia. और लास्ट जो इंटरेस्टिंग फैक्ट है नदी के बारे में वह है Saudi Arab, Kuwait, Yemen, Bahrain, Qatar. यह ऐसा देश है, यह चार पांच ऐसा देश है जहाँ की एक भी नदी नहीं है। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए।